Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ दो डिजाइनर purse, बहुत ही प्यारे प्यारे से। तो देखिए मैंने ये कपड़ा लिया है और रेडी कर लिया है फोम अस्तर वगैरह लगा के। और ये मैंने ली है साड़ी की लेस जो कि ब्लाउज में से बची हुई है, जो हमने ब्लाउज बनाया था उसमें से बची हुई है। अब देखिए इसका जो नाप है वो टोटल है साढ़े पंद्रह बाई साढ़े पाँच इंच का। तो देखिए साढ़े पंद्रह बाई साढ़े पाँच इंच का हमारा ये पीस है और इसको हमें यहाँ से कट करना है। तो हम यहाँ से कट करेंगे इसे करीब डेढ़ इंच का। तो देखिए इस तरीके से एक सिलाई हमारी लगी हुई है और एक और सिलाई हम पास में लगा देंगे। और जो हमारी सिलाई लगी हुई है दो पास पास में, उसके बीच में से हमें इस कपड़े को कट कर देना है। तो ये मैंने करीब डेढ़ इंच नीचे से कट किया है। अब देखिए इस हमने लिया है जिप और जिप को इस तरीके से यहाँ पे अटैच कर देना है। तो जिप भी लगा दी है, ऊपर से एक और सिलाई हमें इसमें लगा देनी है सिंपल। अब देखिए सिलाई लगाने के बाद में दूसरी साइड में भी अब हमें इस जिप को अटैच कर देना है। तो देखिए इधर से भी हमने जिप को अटैच कर दिया है, ऊपर से एक और सिलाई लगा के सेट कर देना है। तो देखिए सिलाई भी लगा दी है। अब यहाँ पे हम इस गोटे को लगाएंगे तो दोनों तरफ हमें सिलाई लगा देनी है। तो दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा दी है और एक्स्ट्रा पार्ट हमने कट कर दिया है। इस तरीके से कुछ पार्ट हो गया। अब हमें इसमें रनर डाल देना है। रनर डालने के लिए देखिए सबसे पहले आपको एक तरफ के हिस्से को थोड़ा सा छोटा करना है, हल्का सा, ज़्यादा नहीं। और इस तरीके से जो बड़ा वाला हिस्सा है उधर से आपको डालना है और जो छोटा वाला हिस्सा है उसको फिर बाद में डालना है। और इस तरीके से जो हमारा रनर है बहुत ही easy तरीके से डल जाएगा। <clears throat> तो देखिए ये मैंने इस तरीके से रनर को डाल दिया है। अब चलिए आगे का काम कर लेते हैं। अब जो हमने रनर चेन लगाई है उसके लिए हमें अस्तर लगाना है। तो अस्तर के लिए हमें देखिए इस purse को डबल फोल्ड करना है और जो, जो भी आपको अस्तर लेना है उसको आपको बिछा लेना है और इसके बराबर का आपको कट कर लेना है। तो मैंने भी कट कर लिया है। अब देखिए बीच सेंटर में आपको इसको फोल्ड करना है और इस तरीके से निशान लगा देना है। तो निशान भी लगा दिया है। अब जो हमने निशान लगाया है उसको आपको इस तरीके से कपड़े को रखना है निशान के ऊपर और सिलाई लगा देनी है। तो देखिए जो हमने उल्टा करके सिलाई लगाई है अब इसे हमें इस तरीके से उल्टा फोल्ड कर देना है। फोल्ड करने के बाद में आप इसमें या तो सिलाई लगा सकते हो या फिर आलपिन से सेट कर सकते हो। तो मैंने आलपिन से सेट कर दिया है सिलाई लगाने की बजाय, ताकि हमारा जो purse है वो एक ही सिलाई से रेडी हो जाएगा। अब जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको मैंने कट कर दिया है। एक और लेस का टुकड़ा लिया है। ये लेस की जो चौड़ाई है वो तो जितनी है उतनी ही है, इसकी जो लंबाई है वो मैं लेने वाली हूँ चार इंच की। तो ये भी टुकड़ा ही पड़ा था तो मैंने इसमें से कट नहीं किया, ये भी टुकड़ा ही है। और देखिए एक और पीस लिया है, वो भी आपको अच्छा सा चाहिए कपड़े का, क्योंकि ये भी हमारा दिखेगा।
नीचे की साइड में लगेगा, लेकिन फिर भी खोलने करने में दिखता है। अगर आप पार्टी वियर बना रहे हो तो आप देखिए, आपको bag वेलक्रो का टुकड़ा लेना है करीब एक इंच करीब का, और इस तरीके से बीच सेंटर निकालते हुए इसका कपड़े का और यहाँ पे आपको अटैच कर देना है। तो ये जो कपड़ा है आपका, जो हमने ऊपर की लेस ली है उसके बराबर मतलब उससे बड़ा होना चाहिए, क्योंकि उसके ऊपर सिलाई भी लगेगी। अब देखिए जो खुरदरा पार्ट है उसको नहीं लगाना है इस कपड़े के ऊपर, जो प्लेन सा पार्ट होता है रुएदार, उसको आपको लगाना है। तो मैंने सिलाई लगा दी है, रुएदार पार्ट होता है जो उस बेलक्रो का उसमें। अब इस कपड़े को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है, बीच सेंटर में निशान लगा देना है और इसी तरीके से हमें लेस के ऊपर भी निशान लगा देना है बीच सेंटर में। अब देखिए हम यहाँ पे तो बेलक्रो लगाएंगे नहीं, तो जो ऊपर प्लेन वाला पार्ट है, नीचे वाला जो हमारा purse है मेन, उस पर ही हम बेलक्रो लगाएंगे, तो उसी हिसाब से हमें इसको नापना है। तो देखिए करीब हम इससे एक डेढ़ इंच इससे मतलब नीचे की साइड में इसको बेलक्रो को अटैच करेंगे, इस तरीके से उल्टा रखेंगे। और जो बेलक्रो वाला पार्ट है उससे भी ऊपर करना है और जो ऊपर वाला पार्ट है हमारा लेस वाला, उसको भी आपको उल्टा करके रखना है, सेट कर देना है और ऊपर से आपको इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। तो देखिए करीब मैंने एक इंच, एक डेढ़ इंच नीचे करके रखा है, आपको नाप लेना है अपने अकॉर्डिंग। अब इस तरीके से ऊपर से आपको फोल्ड करना है और फिर से आपको आल पिन से इसे सेट कर लेना है और जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको आपको कट कर देना है। तो देखिए इस तरीके से थोड़ा थोड़ा जो मैं छोड़ते हुए इसे कट कर दे रही हूँ और इसे आपको जो भी एक्स्ट्रा पार्ट निकला हुआ है उसे अंदर करते हुए, क्योंकि लेस तो हमारी फोल्ड होगी ना नहीं, क्योंकि इसमें से तो कोई धागे वगैरह नहीं निकलेंगे, लेकिन आपको कपड़े को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। तो मैंने तीनों साइड से भी सिलाई लगा दी है। एक और स्ट्रिप ली है मैंने तीन इंच करीब की और चौड़ाई मैंने एक इंच की ली थी, उसे फोल्ड करके सिलाई लगा दी है। जो हमने रेडी लेस की है और स्ट्रिप रेडी की है उसको हम साइड में रख देते हैं। पाइपिंग लगा दी है इस purse पर, ऊपर से फोल्ड करके एक और बार लगा देंगे। तो देखिए दोनों तरफ से मैंने पाइपिंग लगा दी है। अब इसमें भी हम पाइपिंग लगा लेते हैं जो दूसरा वाला हिस्सा है उसमें। तो देखिए इस तरीके से मैंने इधर साइड से भी पाइपिंग लगा दी है। इसे फोल्ड करेंगे इस तरीके से, बीच सेंटर में निशान लगाएंगे और जो हमारा लेस वाला पार्ट है उसमें भी अब बीच सेंटर का निशान लगाते हुए और जो स्ट्रिप हमने सिली थी उसको भी हमें बीच में से रखना है, जो बेलक्रो वाला पार्ट है उसके बीच में ही रखना है यहाँ पर, और इसे लेस वाले पार्ट को ऊपर से रखना है और यहाँ पे सीधी सिलाई लगा देनी है। तो मैंने फ़िलहाल के लिए इसे अल्पिन से सेट कर दिया था और फिर से हमने पाइपिंग को अटैच कर दिया। तो ये हमारा इतना काम हो चुका है, ये हमारी स्ट्रिप हो गई है। तो ये मैं कमर वाला purse बनाने वाली हूँ, जो waist purse आप बोल सकते हो लेडीज के लिए, जो भी पार्टी में जाते हैं और मोबाइल वगैरह हाथ में नहीं लेना चाहते हैं वो इसमें रखिए, पैसे वगैरह भी आप इसमें रख सकते हो और इसको कमर में लटका सकते हो और बहुत ही प्यारा सा लुक आएगा। तो ये मैंने साड़ी की मैचिंग का बनाया है, मेरी साड़ी में से बचा हुआ बॉर्डर है ये हैवी साड़ी का। और इस तरीके से मैंने दूसरी साइड में भी बेल्ट को अटैच कर दी है, कुंदा लगा दिया है जो कमर वाला होता है। ये मैं मार्केट से ख़रीद के नहीं लाई हूँ, ये मेरे पुराने purse में लगा हुआ था वही मैंने ले लिया है, क्योंकि ये कुंदा जो है निकल जाता है और लग जाता है, किसी भी purse में आप लगा सकते हो इस कुंदे को। अब देखिए दूसरा आइडिया है हमारा, हमने एक और पीस ले लिया है ऐसे ही कपड़े का। तो इसका जो नाप है वो है साढ़े पंद्रह इंच का, जो कि अभी था, और इसकी जो चौड़ाई है वो साढ़े दस इंच की है। और इसको आपको दोनों तरफ से इस तरीके से यहाँ से इसको चैन को अटैच कर देना है और ऊपर से एक और सिलाई लगा देनी है सिंपल। तो ये हमारी किट बनने वाली है मल्टीपर्पज़, आप मेकअप किट की तरह या फिर पेंसिल बॉक्स की तरह या फिर आप कोई भी सामान रखने के लिए यूज में ले सकते हो। अब देखिए इस तरीके से दोनों तरफ मैंने चैन को अटैच कर दिया है, ऊपर से हम इस तरीके से ओपन करेंगे इसको चैन को और एक और सिलाई लगा देंगे। तो देखिए चैन को अटैच कर दिया, अब हम इसमें रनर डाल देते हैं। तो रनर डालने के लिए आपको चैन वाला हिस्सा देख लेना है कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। जो भी हिस्सा बड़ा है उधर से ही आपको पहले डालना है और फिर आपको छोटे वाले हिस्से में डालना है और फिर इसको पुश करते हुए दोनों तरफ से रनर को खींच देना है आपको। तो देखिए ये हमारा रनर डल चुका है। अब हमें इसको सीधा मतलब उल्टा कर देना है, सीधा तो है ये, उल्टा कर देना है इस तरीके से। हमने उल्टा कर दिया है इसको। अब देखिए इसे यहाँ से हमें पकड़ना है बीच सेंटर से ही सेंटर में, और यहाँ पे हमें दोनों साइड में कट लगा देने हैं। तो इधर से लगा दिया और इधर से भी हमें कट लगा देना है चैन को पकड़ते हुए बीच में से। और देखिए जो हमने कट लगाया है ना वहीं पे इसको हमें अटैच, जो चैन है हमारी वहीं पे इसको अटैच करना है इस तरीके से। तो हमने चैन को भी अटैच कर दिया है देखिए, और इधर साइड में भी आपको अटैच कर देना है। अब मैंने एक और स्ट्रिप ली है, ये करीब दस इंच की है और इसको, इसकी जो चौड़ाई है वो करीब डेढ़ इंच की है। इस तरीके से फोल्ड करना है, सिलाई लगा देनी है। स्ट्रिप को रेडी कर लिया है दस इंच लंबी को, और इस तरीके से स्ट्रिप को आपको डबल फोल्ड करके पकड़ना है, अंदर डालना है। जो हमारी चैन है वहीं पे आपको बीच सेंटर में इसको रखना है और फिर से इसको सेट कर देना है और सीधी सीधी सिलाई आपको फिर लगा देनी है दोनों तरफ से। और गाइज कौन सा आइडिया आप लोगों को ज़्यादा पसंद आया कमेंट करके ज़रूर बताना, और आप भी कौन सा purse banana चाहते हो या किट banana चाहते हो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। <clears throat> अब देखिए दोनों तरफ से मैंने सिलाई तो लगा दी है, अब रह गए कोने। अब देखिए कोनों पर आपको सवा सवा इंच का इस तरीके से निशान लगा देना है यहाँ पे, मतलब कि चारों साइड में। तो मैंने इस तरीके से चारों साइड में सवा सवा इंच का निशान चौखाने लगा दिए हैं और पीछे की साइड में भी इसी तरीके से चौखाने लगा देने हैं।
तो देखिए यहाँ पे जो लाइन ड्रॉ हो गई है, वहाँ पे हम हमें सिलाई लगा देनी है चारों कोनों पर। तो हमने कोनों को पकड़ा है और जो लाइन ड्रॉ हो गई है ऑटोमेटिक आ जाएगी क्योंकि हमने दोनों साइड में निशान लगाए हैं और दोनों साइड चारों कोने पर हमने अब सिलाई लगा दी है। अब आप इन कोनों को कट करना चाहो तो कट कर भी सकते हो, नहीं तो ऐसे भी रहने दे सकते हो। तो मैं इनको जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पार्ट है ज़्यादा ज़्यादा चारों तरफ से इसको कट कर देती हूँ और ये भी हमारा प्यारा सा आइडिया बनके रेडी हो चुका है। और गाइज अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को हमारा कौन सा आइडिया ज़्यादा पसंद आया, फर्स्ट या सेकंड। वैसे तो मेरी नज़र में तो दोनों ही आइडिया बेस्ट हैं क्योंकि हमारे दोनों ही यूजफुल हैं। और गाइज आप मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो, रूबीज टिप्स एंड ट्रिक के नाम से है। मैं आप लोगों को किचन से रिलेटेड, घर से रिलेटेड उसमें टिप्स एंड ट्रिक शेयर करती रहती हूँ और आगे भी करती रहूँगी। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। बाय बाय और कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है।